तो साथियों नमस्कार, आप सभी को मेरा राम राम और Study8home Driving School में आपका फिर से मैं मोस्ट वेलकम करता हूं। आज एक छोटा सा क्वेश्चन है कि गाड़ी जब स्टार्ट हो जाती है तो गाड़ी का RPM Meter कहां पर होना चाहिए और वो किस चीज़ को इंडिकेट करता है। तो मैं सबसे पहले अपनी गाड़ी की जो इग्निशन की है उसको एक बार घुमाया मैंने, डैशबोर्ड एक्टिव हुआ है, सारी जो लाइट्स है डैशबोर्ड में वो एक्टिव हो चुकी है। अभी कुछ इंडिकेशंस जैसे कि बैटरी का है, सीट बेल्ट का है, इंजन चेक का है, आपके टेम्परेचर का है, इंजन ऑयल का है, इधर आपकी स्टीयरिंग लॉक का है और पार्किंग ब्रेक का भी है। सारी चीज़ें यहाँ दिखा रही है। और मोस्टली यहाँ पर आप देख पा रहे हैं थोड़ा सा ये वाला जो पोर्शन है ये आपके जो है ट्रिप मीटर का भी इसमें दिखा रहा है। और ये आपके जो फ्यूल है, फ्यूल में भी आपको फ्यूल मीटर भी यहीं दिखा रहा है। ये आपका स्पीडोमीटर है जो कि किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार इसमें इंडिकेट करता है। तो अब हम इसको स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली बात, जैसे मैं इस गाड़ी को स्टार्ट करूंगा, ये स्टार्ट हुई, स्टार्ट करते ही देखो अभी आइडल स्पीड क्या है। अब देखो आप, अब देखो, आप देखें, ध्यान से समझें। हालांकि मैंने इस गाड़ी को अभी स्टार्ट कर दिया था पहले, इसका लगभग 10 या 15-20 सेकंड तक इसका जो आरपीएम था, ऑटो जो आरपीएम है वो लगभग 1 और 2 के बीच में था। जैसे ही गाड़ी अपने एक जो एवरेज वर्किंग टेम्परेचर में आई तो ये इसका जो आइडल स्पीड है एक से अपने आप कम आ गया। अमूमन सभी गाड़ियों में जो ये आइडल स्पीड है, जैसे अब गाड़ी खड़ी है, खड़ी गाड़ी की जो स्पीड होगी, अब आप देखें इस गाड़ी की बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रही, एकदम मतलब लाइट आवाज़ इसकी आ रही है, बहुत ही हल्की। और खड़ी गाड़ी का जो आरपीएम होता है वो लगभग 600 से 800 के बीच में होना चाहिए। अगर आपकी गाड़ी का RPM Meter ये सुई एक से ज़्यादा दिखाता तो इसका मतलब है आपकी गाड़ी का जो एक्सीलेटर वायर है वो खींचा हुआ है, या जो इसकी गाड़ी की आइडल स्पीड है उसको बढ़ाया हुआ है, जो कि गाड़ी के माइलेज के लिए नेगेटिव होती है। तो जो भी साथी अगर इस प्रकार का कोई सवाल पूछे तो आपको आइडल स्पीड के संबंध में इस प्रकार की चीजें हैं वो आपको ध्यान में रखनी चाहिए। आइडल स्पीड की जानकारी हम कैसे पता लगाते हैं? इस RPM Meter से। पेट्रोल जो गाड़ियां होती है इसमें RPM Meter आप देख पाते हैं 0 से लेके 8 तक इसमें होता है। डीजल गाड़ी में अमूमन ये 6 या 7 तक ही होता है। दूसरी बात हम बताते हैं कि भी ऐसे कौन-कौन से मीटर है जिनमें आपको रेड अलर्ट आपको दिखाया जाता है, जैसा कि आप इसमें देख पा रहे हैं। ये जो आपका टेकोमीटर है इसमें आप 6 के ऊपर, यहाँ पे 6 के ऊपर देख पा रहे हैं, ये रेड पट्टी आ गई है कि भाई आप इसमें अगर यहाँ तक अगर आपका एक्सीलेटर होता है, जैसे देखो मैं अभी एक्सीलेटर दूंगा, खड़ी गाड़ी का एक्सीलेटर देने वाला हूं मैं, अब देखो ये आरपीएम बढ़ गया है ना, ये आरपीएम बढ़ रहा है। देखो जैसे मैं इसका एक्सेलरेटर दबाऊंगा तो आरपीएम इसका बढ़ जाएगा। तो आरपीएम है राउंड आपके इंजन की शाफ्ट के घूमने की गति। तो इसको अगर आप ज्यादा आप दबाते हैं तो ये छह से क्रॉस हो जाएगा। वो छह से कभी भी गाड़ी का जो आरपीएम है वो बढ़ना नहीं चाहिए। ये आपकी मतलब इंजन के लिए घातक होता है, इससे ज्यादा आपका आरपीएम होना। तो जो भी साथी तैयारी कर रहे हैं इस प्रकार का सवाल पूछे कि टेकोमीटर, इसे हम टेकोमीटर कहते हैं भाई, टेकोमीटर या घूर्ण चाल मापी, घूर्ण चाल मापी, ये इंजन की शाफ्ट की जो प्रति मिनट घूमने की रेट है वो उसको बताता है, इसलिए इसको आरपीएम कहा जाता है। आरपीएम यानी रिवोल्यूशन पर मिनट। तो ये जो जैसे माना कि इस पे अभी माना कि एक से थोड़ा सा कम है, तो इस एक को आप गुणा कर लो, इस गुणा एक हजार आरपीएम, एक को हजार से किया तो एक हजार हो गया। अब ये यहाँ पर लगभग दो तीन लीक, तीसरे लीक पर है कम नीचे, तो मतलब ये सात सौ पर है, मतलब इस गाड़ी का आइडल स्पीड है वो सात सौ आरपीएम है। आपसे पूछ रहे आपकी गाड़ी है जो आपने चलाई उसका जो आइडल स्पीड है वो कितना है। तो इस प्रकार की चीजें आपको थोड़ा सा ध्यान में रखनी चाहिए। जो चीज मैं आपको आज समझाना चाह रहा था वो आपको समझ में आई होगी, मैं उम्मीद करता हूं। तो आज शानदार सवाल था कि गाड़ी की आइडल स्पीड क्या होनी चाहिए, तो छह सौ से आठ सौ के बीच में होनी चाहिए। आठ सौ से कदापि ज्यादा होती है तो फिर वो हमारे गाड़ी के माइलेज के लिए थोड़ी सी नेगेटिव है। और हजार से तो किसी भी गाड़ी की अगर ऊपर है तो वो तो बिल्कुल सरासर गलत है। एक से तो कभी ऊपर नहीं होनी चाहिए, यानी हजार से, एक का मतलब हजार है, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे RPM Meter या टेकोमीटर की जो कहानी होती है। तो दोस्तों नमस्कार, धन्यवाद। जो भी साथी किसी भी ड्राइवर एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आप Study8home Driving School में आप विजिट कर सकते हैं और यहाँ पर आप ड्राइविंग टेस्ट की, वाइवा क्लास की शानदार तैयारी कर सकते हैं। तो दोस्तों धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।